दोस्तों, घर पर केले किस तरह से उगा सकते हैं, बहुत ही आसानी से जो है तो आप उगा सकते हैं। तो केले के ये जो पौधे हैं ये करीब तीन साल पहले लगाए थे। तो देखिए तो ये फैल के जो है बहुत ज़्यादा, ये कम से कम तीस चालीस पौधे इसमें हो गए हैं। तो ये बहुत तेज़ी से जो है तो इसके पौधे जो है फैलते हैं। और केले की एक बात ये भी है कि केले का पौधा जो है पूरे जीवन में जो है एक पौधा जो है एक ही बार फल देता है और फल देने के बाद जो है तो वो जो है सूख जाता है। तो एक बार फल लगते हैं, उसके बाद जो है तो जैसे ही वो सूखता है तो वो तीन चार से पाँच पौधे और जो है उसके नीचे से उग जाते हैं। यानी कि एक केले का पौधा जब सूखता है तो हार्वेस्ट करने के बाद वो चार पाँच पौधों को जो है जन्म दे देता है। तो इससे जो है तो बहुत सारे जो है पौधे उग जाते हैं। और पौधे, नए पौधे आप किस तरह से उगाते हैं, जो नीचे जो पौधे उगते हैं तो उनको ही निकाल के आप जो है नए पौधे कहीं दूसरी जगह लगा सकते हैं। तो आप चाहें तो इसे गमले में भी लगा सकते हैं। तो लेकिन गमले में जो है इसकी ग्रोथ जो है अच्छे से नहीं होती है, फ्रूटिंग नहीं होगी। तो इस तरह से जो है ये पौधे हैं, तो ये इसकी नीचे से जो है तो निकाले हुए हैं। तो देखिए ये इतने छोटे-छोटे से पौधे हैं, तो इनको निकालने के लिए जो है किसी कुदाल की मदद से जो है तो पूरा जो है पौधे के चारों तरफ खोद के जो है तो इसकी जड़ सहित आप निकाल लीजिए। और निकालने के बाद इसको तुरंत नहीं लगाना है, एक दो दिन जो है तो ऐसे ही सूखने दीजिए। इसमें धूप अगर लगेगी तो इससे जो है तो इसका जो घाव है जो वहाँ से कटा हुआ है तो वो जो है सूख जाएगा। इससे क्या होगा कि इससे जो है इसमें फंगस लगने का चांस नहीं रहेगा। अगर आप तुरंत लगाते हैं तो इसमें फंगस भी लग जाता है, तो जो जिससे कि हमारे ये पौधे जो है ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरह से अगर ये एक दो दिन ही सूख जाएंगे, इसका घाव सूख जाएगा, तो फिर उसके बाद जो है तो इसको इसमें फंगस नहीं लगेगा, तो हमारा पौधा जो है सेव रहेगा। तो इसको लगाने के लिए जो है आप कहीं भी, भी लगा सकते हैं, लेकिन इसमें जो है ज़्यादा जो जल भराव वाली जो मिट्टी होती है उसमें आप ना लगाएं। तो जल भराव वाले में जो है तो पे केले का पौधा नहीं उगता है और उसकी जो जड़ें जो है तो ख़राब होने लग जाती हैं। जहाँ पर जब बहुत ज़्यादा जल जमा होता है वहाँ पर इसके पौधे नहीं लगाने चाहिए। और इसको जो है तो पूरे दिन की जो है धूप चाहिए होती है, तो केले के पौधे वहीं पर लगाएं जैसे जहाँ पर की पूरे दिन की धूप आती हो। तो इस तरह से जो है तो इन पौधों को आप लगा सकते हैं और बहुत आसानी से जो है तो इनके पौधे घर में ही आप उगा सकते हैं। तो केले के पौधे की बात करें तो इसको कितना समय लगता है, इसकी जो है जब से लगाते हैं, जब छोटा पौधा लगाते हैं तब से लेके हार्वेस्टिंग तक, तो इसको जो है पूरा एक साल का समय लग जाता है।
दोस्तों केले।
तो ये जैसे छोटे पौधे हैं तो एक साल में ये फ्रूट देने लग जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए, जिससे कि इसी तरह की जो गार्डनिंग की वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।